Bigg Boss OTT 3 जल्द ही शुरू होने वाला है। इस बार शो को अनिल कपूर होस्ट करते हुए नजर आएंगे। अनिल पहली बार इस शो को होस्ट करते हुए दिखाई देने वाले हैं। इससे पहले वाले सीजन को सलमान खान ने होस्ट किया था, वहीं bigg boss OTT 1 को करण जौहर ने होस्ट किया। बीते दिनों शो की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई। अब तक शो के कंटेस्टेंट्स के लिए कई सेलेब्स के नाम सामने आ चुके हैं। हालांकि अब जिनका नाम सामने आया है उनके नाम सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। दरअसल बिग बॉस से जुड़ी खबर शेयर करने वाले एक चैनल ने ये बताया है कि जर्नलिस्ट Deepak Chaurasia इस शो के लिए कंफर्म कंटेस्टेंट है। bigg boss ott 3 में Deepak Chaurasia नजर आएंगे, ये खबर पक्की है और इस पर अब लोग काफी सारे अपने रिएक्शंस भी देते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें, बीते दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पहले कंफर्म कंटेस्टेंट का प्रोमो भी शेयर किया गया था। प्रोमो देखकर सबको ये साफ पता चल गया कि vada pav girl popular Chandrika Gera Dixit show में आने वाली है। प्रोमो में भले ही उनका फेस रिवील नहीं किया गया, लेकिन वीडियो देखकर क्लियर है कि वो वड़ा पाव गर्ल ही है। हालांकि लोग शो को ट्रोल कर रहे हैं चंद्रिका को शो में लेकर आने पर। वहीं एक और ट्विटर जो है द खबरी ने किया, जिसमें उन्होंने बताया कि रैपर नेजी, यूपी की सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर शिवानी कुमारी और इंडियन बॉक्सर नीरज गोयत भी शो में नजर आ सकते हैं। अब शो के मेकर्स ने रैपर नेजी का प्रोमो वीडियो भी शेयर कर दिया है। ऐसे में फैंस जो है वो यही कयास लगा रहे हैं कि बाकी भी जो नाम सामने आए हैं वो भी इस शो में धमाल मचाते हुए नजर आ सकते हैं। आपको बता दें, प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जब अनिल कपूर से सलमान खान को रिप्लेस करने को लेकर सवाल किया गया था तो उन्होंने कहा था कि सवाल ही गलत है, सलमान खान को कोई रिप्लेस नहीं कर सकता और ना ही कोई अनिल कपूर को रिप्लेस कर सकता है। वेल, आप Deepak Chaurasia को bigg boss ott 3 में देखने के लिए है कितने ज्यादा एक्साइटेड, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।